दोस्तों जब बहू और ससुराल वालों के बीच में पारिवारिक या वैवाइक मदब्यद हो जाते हैं तो ऐसी सिचुएशन में ससुराल वालों को बहू जो होती है वो एक नजर नहीं भाती और ससुराल वालों का टोटल फोकस यानि पूरा का पूरा फोकस इस बात पे होता है कि कैसे भी करके बहु को ससुराल से बाहर निकाल फैके और इस बात के लिए ससुराल वाले अपनी पूरी की पूरी ताकत जोग देते हैं कि कैसे भी करके अब क्योंकि हमारी बहु से नहीं बनती बहु हमारे को ए तरे तरे के हद्कंडे अपनाना शुरू कर देते हैं सबसे पहले तो बहु को तरे तरे की की बातों से परशान करना शुरू कर देते हैं उसको ताने देना शुरू कर देते हैं उसको रोज किसी ना किसी बात पर किसी ना किसी वज़े से उसके साथ जगड़ा करने लग जाते इसके पीछे intention यह होती है कि बहु कैसे भी करके मानसिक तोर से परशान हो जाए और खुद ही परशान होके ससुराल का मकान छोड़के वहाँ से चली जाए अब इस चीज के लिए बहुत सी बाते की जाती हैं बहु को ताने भी दिये जाते हैं उसके साथ गाली गलोज भी की जाती है उसे धमकिया भी दी जाती है उसके माबब को भी धमकिया दी जाती है उसे टॉर्चर भी किया जाता है मानसिक रूप से परशान भी किया जाता है य तुदही ससुराल का मकान या घर छोड़कर अपने घर चली जाए, यहां से निकल जाए लेकिन ऐसी सिटुएशन में क्या होता है? कई बार बहू मांसिक तनाव में तो आती है, लेकिन वहां से हटने को तयार नहीं होती और उसके बाद क्या होता है बहू या तो पुलिस को कॉल करती है या किसी ने किसी तरेके की सहायता लेती है अजिकतर यही होता है कि बहु पुलिस को कॉल करती है पुलिस जो है सुसराल में आती है और आके सिरफ और सिरफ सुसराल वालों को और बहु को समझा बुजा के चली जाती है अब ऐसी सिच्वेशन में क्या होता है जब कई बार पुलिस को कॉल करने के बाद पुलिस बार बार ससुराल में आती है घर पे आती है लेकिन बहू को और ससुराल वालों को सिरफ समझा के चली जाती है या ये कहके चली जाती है कि ये तो पारिवारिक मदभेद है वैभाईक मदभेद है घर का मामला है इसे घर में बैठ के ही सुलजा लो तो ऐसी situation में दो बाते हो जाती हैं एक तो बहू एक तो उस लड़की जो सस्राल में रह रही है उसका मनोबल बहुत ही ज़ादा गिर जाता है कि पुलिस भी उसकी किसी प्रकार से साहता नहीं कर रही और सिरफ और सिरफ जूटे आसवाशन या तसली दे कर या settlement की बात करकर मह के साथ कर सकते हैं और इस गलत फैमी में आकर सस्राल वाले एक बड़ा कदम उठाने की सोच लेते हैं बहु के साथ मारपीट लड़ाई जगड़े शुरू कर देते हैं और उसको साथ जोर जबरदस्ती करके यानि मारपीट करके धक्के मारके या किसी भी तरीके की जोर क्ताना मैं चाता हूं कि क्या एक बहु एक लड़की जो अपना परिवार छोड़के पती के भरो से पर अपने ससुराल में रहने आई है क्या उस बहु को उस ससुराल में रह रही है ससुराल वाले क्या उसे उस मकान से जोर जबरदस्ती से बाहर निकाल सकते हैं क्या बहू को जिस मकान में वो रह रही है जिस मकान के वो कबजे में हैं बले ही वो ससुराल वालों का मकान है या किसी का भी मकान है क्या उस मकान से जोर जबरदस्ती करके बहू को बाहर निकाला जा सकता है उसे दक्के मारके ससुराल से बाहर निकाला जा सकता है आज बात करने वाले हैं इसी टॉपिक पर इस वीडियो के बारे में तो इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक जरूर देके अगर एक भी point आपने miss कर दिया तो बात अधूरी रह जाएगी आपको समझ में नहीं आएगी तो वीडियो को skip बिलकुल ना करें और शुरू से अन तक जरूर देंगे तब ही आपको सारी बात समझ में आएगी कि क्या बहू को सुसुराल से जबरदस्ती बाहर निकाला जा सक को साथिया या नहीं निकाला जा सकता का क्या बहू अपने posession को जिस मकान में वह रहती है क्या? अपने पोजेशन को वह प्रोटेट कर सकती है किसी तरीके से या नहीं कर सकती हुए दोनों बाते आपको इस वीडियोиж में बताने वाला हो है अब देखे बहु अगर सुसराल में रह रही है चाहा है वो सुसराल के पूरे में रह रह रही है certa सारे एक कमरे पर कबजा हैं मैं अगर बहू कांवाँ अभाल से तो उसे उस प्रिमाइस से जबरदस्ति बाहर नहीं निकाला सकता यही कानून है जिए अगर भाहू ससुराल में रह रही है छाय पूरे मकान में या जबरदस्ती बाहर नहीं निकाल सकते हैं यही कानून है और इस कानून को कैसे अपने benefit के लिए इस्तमाल करना है कैसे इस कानून की सहायता लेकर अपने favor में कोई rights कोई relief court से लेना है अब इस बारे में भी बताने वाला हूँ जनरली क्या होता है जब बहु के साथ इस तरीके के वारदात हो रही होती है इस तरीके के incidence हो रही होती है बहु के साथ पाने मारे जा रहे होते हैं बहु को धक्के मार कर भार निकालने की कोशिश की जा रही होती है उसको threats दी जा रही होती है इस बात की धंकिया दी जा रही ह आप पुलिस ब सब्सक् Amazing a पुलिस आती है कि पुलिस अवार्टिव मांट करती तो अधिकार दिला पाती और नहीं था बाती है और ना ही बहु को उस मकान में रहने का अधिकार दिला पाती और ना ही उसे संदक्षन दे पाती बरहाल अंत में होता क्या है कि यही सब असमंजस में समय निकल जाता है और एक दिन ससुराल वाले बहु को जबरदस्ती ससुराल की प्रोपर्टी से प्यमाईसे से बाहर निकाल देते हैं, अब ऐसे में एक बहूदी बड़ी निराशा उस लेडी के मन में आ जाती है, बहु技 के मन आ जाती है कि भाइ, पुलिस ने तो मेरी कोई सहायता ही नहीं करी, और पुलिस का फायदा, कि मैं उस मकान से बाहर निकाल दी गई, जबरदस्ती बाहर निकाल दी गई इसके बावजुद कि मैंने पुलिस में कई बार शिकायत की थी अब यहाँ पर मैं बताना चाहता हूँ यही कानून मैं समझाना चाहता हूँ कि अगर कोई लेडी किसी मकान के सस्राल के मकान के या कमरे के पुजेशन में है कबजे में है और उसको डर है कि उसको बहुत जल्द इसके कबजे से बाहर निकाल दिया जाएगा या उसको धक्के मार के बाहर निकाल दिया जाएगा या धमकियां आ रही हैं कि उससे जल्दी बाहर निकाल देंगे तो ऐसे में पुलिस में सूचना तो जरूर दे लेकिन पुलिस किसी भी लेडी का possession सिक्योर नहीं करा सकती उसे protect नहीं कर सकती पुलिस के पास इस बात का अधिकार ही नहीं है कि वो किसी व्यक्ति को अगर उसे जबरदस्ती बाहर निकालने की कोशिश की जा रही है या बाहर निकाल दिया गया है तो पुलिस उसके possession को उसके कबचे को protect कर सके सिक्योर कर सके पुलिस को इस बात की power ही नहीं है अगर आप चाते हैं कि आपका possession protected रहे, secured रहे, आप जिस property में, सवाल के जिस मकान में रहते हैं या जिस कमरे में रहते हैं उसमें से आपको जबरदस्ती जबरदस्ती यानि forcefully आपको उस मकान से बाहर ना निकाला जाए या फिर threats के चलते, किसी भी attempt के चलते, आपको उससे बा इसमें शिकायत कर दी, लेकिन अगर आप चाते हैं कि आपका possession secured रहे, protected रहे, तो आपको civil court की सहायता लेनी पड़ेगी, court में case file करना पड़ेगा, और उस case में आपको court से इस बात की prayer लेनी पड़ेगी, इस बात की prayer करनी पड़ेगी, और directions लेनी पड़ेगी, कि आप इस property के कबजे में है, yes property के इस possession में, इस property के sorry, इस premises में, इस portion में कबजे में है, possession में है, और आपके possession को disturbed किया जा रहा है, forcefully आपको उस मकान से बाहर निकालने की कोशिश की जा रही है, आपके in-laws आपको दक्चे मार कर, या जोर जबरदस्ती करके कैसे भी इस मकान से बाहर निकाल ने के बहुत से attempts कर चुके हैं और आपको threat कर रहे हैं इस तरह के call सफिविल court में file करेंगे यरह थो civil court आपके राइंट's को आपके possession को protect करेगी उसे संधक्षन देगी आपका possession को secure करेगी बले ही आप उस property के जिस property में आप possession मांग रहे हैं जिस प्रोपर्टी के कबजे में हैं भले या आप उस प्रोपर्टी के ओनर हैं या नहीं है इर्रिस्पेक्टिव अफ दिस फेक्ट डेट वेदर यू आर दी ओनर अफ देट प्रिमाइस और नॉट पुलिस वाले उसमें नहीं करेंगे कूछ लेकिन civil court ऐसी situation में आपको protection देगी आपको उस प्रोपर्टी पर stay देगी और यह orders जरूर पास करेगी कि उस प्रोपर्टी अपको जबरदस्ति यानि forcefully बाहर नहीं निकाला जाएगा अगर आपसे कोई उस प्रोपर्टी कर रहा है तो उसको with due process of law यानि कानून के orders से ही कानून के orders लेने के बाद ही आपको इस property से बाहर निकाला जा सकता है कोई भी व्यक्ति आपको उस property से forcefully बाहर नहीं निकालेगा इस बात का order court आपके favor में देगी और आपका possession protect हो जाएगा secure हो जाएगा और आपके favor में इस बात का stay court से मिल जाएगा कि आपको इस property से जवरन या जवरदस्ती बाहर नहीं निकाला जाएगा तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको ये बात समझ आ गई होगी कि if you want to secure your possession against forceful dispossession you have to file a civil suit before the civil court मतलब अगर आप चाते हैं कि आपको आपकी property जिसके कबजे में आप हैं उसमें से जवरदस्ती बाहर ना निकाला जाए जोर जवरन आपको forcefully वहां से बाहर ना निकाला जाए तो आपको civil court में file करना पड़ेगा एक case और वहां से orders लेने पड़ेंगे कि आपको उस property से जवरदस्ती बाहर ना निकाला जाए वहां से आपको stay order लेना पड़ेगा तभी आप अपने possession को अपने कबजे को secure कर सकते हैं legal तरीके से वीडियो पसंद आए तो like share and comment कर दे चैनल को subscribe कर ले और बेल आइकोन को दबाना ना भूले जिससे हमारे वीडियो की notification आप viewers तक पहुचते रहे आपको कोई सवाल आपकी कोई query आप comment section में लिखें आपकी बातों का जवाब देने की पूरी-पूरी कोशिश की जाएगी इसी के साथ विदा लेता हूँ अगली वीडियो में बहुत जल मिलूँगा आपसे तो दोस्तों मस्त रहें स्वस्त रहें हसते रहें मुस्कुराते रहें आप हैं तो हम हैं इसलिए stay safe stay alert आपका दिन शुब हो